Hi friends, मैं parvinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम सतीश धाईफुले जी की वीडियो रिकमेंडेशन है David Bronstein versus Mikhail Tal. लेकिन फ्रेंड्स, इससे पहले मैं अपनी इस वीडियो को शुरू करूँ, मैं आप लोगों से एक फिर दोबारा वही गुजारिश करना चाहूँगा। आपने काफ़ी अच्छा रिस्पांस मेरे दूसरे वाले चैनल पर जो मैंने नया बना है, जिसका लिंक ऊपर आपको कहीं ना कहीं नज़र आ रहा होगा, आप प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ भी मुझे आपके सहयोग की बहुत ज़रूरत है, स्पेशली जो लोग फिजिक्स को काफ़ी अटैच करते हैं या साइंस से थोड़ा रिलेट करते हैं अपने आप को। और इनफैक्ट अगर आप science and technology from IAS point of view से या किसी competitive exam point of view से भी जानना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए चलते हैं अपन डायरेक्टली उस गेम में। mikhail tal ने यहाँ गेम को शुरू किया था, sorry for about it, E four के साथ david bronstein ने शुरू किया था, सॉरी। ई फाइव का रिस्पॉन्स यहाँ mikhail tal ने किया। mikhail tal ब्लैक पीसेस के साथ खेल रहे हैं और david bronstein व्हाइट पीसेस के साथ। एफ फोर हुआ, डी फाइव, अनयूजुअल ओपनिंग है। E takes D five, then हुआ ई फोर ताकि डेवलपमेंट वाइट ही लैक करे। mikhail tal शुरू से ही अपने पॉन से एडवांस खेलना शुरू कर चुके हैं। D three asking for pawn exchange, knight F six यहाँ पहले ब्लैक का मूव आया, देन हुआ D takes E four, knight takes E four, then knight F three square पर, ठीक है, डेवलपमेंट भी, बिशप आया सी फोर स्क्वायर पर। और अगले मूव की आपको ये थ्रेट जरूर नजर आ गई होगी जो सीधा सीधा फॉक लगाने के लिए तैयार है। तो क्वीन ई टू पहले ही यहाँ इस नाइट को पिन कर दिया गया है। तो बिशप एफ फाइव, नाइट पर पहले हुआ defence, knight C three pressure को और ज्यादा बढ़ाया। अब डिफेंस करने का तरीका क्या है, क्वीन को ई सेवन स्क्वायर पर लाना। लेकिन ऐसा करने के बाद बिशप ई थ्री, ये जो dark square bishop Mikhail Tal ने प्लेस कर दिया सिर पर, ये आराम से नहीं हटने वाला है। खैर नाइट टेक्स सी थ्री, चूंकि यहाँ मेटल एक्सचेंज की कॉम्प्लिकेशन इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, समझ में नहीं आ रहा कि किस तरह से मेटल एक्सचेंज किया जाए। पॉन से नाइट नहीं लिया जा सकता, अदरवाइज यहाँ ई थ्री बिशप खतरे में आ जाता है। तो david bronstein ने पहले यहाँ किया bishop takes C five, queen for queen, I must say, knight takes E two, bishop takes E seven. और अब ये नाइट कहाँ गया, knight takes F four. Pawn exchange के मामले में पूरी गेम वाइट को एक पूरी गेम इक्वल है। ओके वेल, बिशप बचा लिया यहाँ पर पहले david bronstein ने। फ्रेंड्स, यहाँ इस पॉइंट पर मेरे ख्याल से mikhail Tal knight takes D five की ऑप्शन को बहुत अच्छे से आउट कर सकते थे, क्योंकि यहाँ से गेम आगे बढ़ती है तो ब्रॉन्स्टीन कैसल करते लॉन्ग साइड ही, और नाइट पर अटैक होता उसका डिफेंस हो जाता बिशप को ई सिक्स स्क्वायर पर ले जाकर। लेकिन देखते हैं गेम में क्या हुआ। यहाँ पर mikhail tal ने अपनी डेवलपमेंट पर ज़्यादा ध्यान दिया और इसके बाद यहाँ ब्रॉन्स्टीन का आया castle, bishop E four, pawn तो कहीं नहीं जाने वाला था, मिलना ही था, उल्टा नाइट पर और अटैक अगर बैठ गया, नाइट गया जी फाइव स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स आ, मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा खासा मूव है, बिशप को हटाना चाहिए पहले। बिशप टेक्स डी फाइव ही खेला गया, देन हुआ जी थ्री, नाइट पर अटैक। और आखिर ये हो क्या रहा है? David Bronstein ने यहाँ पर दिया है एक्सचेंज सेक्रीफाइस। क्या कैलकुलेशंस हो सकती है फ्रेंड्स? यहाँ पहले नाइट पर भी अटैक है और ये अटैक भी काफ़ी डेंजरस हो सकता है। Well bishop takes E seven, H seven sorry, क्यों ना एक्सेप्ट किया यार? mikhail tal के सामने आपकी हिम्मत कैसे हुई एक्सचेंज सेक्रीफाइस देने की? खैर जी टेक्स एफ फोर की ऑप्शन को पहले यहाँ पर White ने चुना और मेरे ख्याल से mikhail tal भी अब कैसल कर सकते थे, सही समय आ चुका था यहाँ कैसल करना, लेकिन ऐसा होने के बाद नाइट टेक्स एफ सेवन होता। दोनों रुख में ऐसे एक्सचेंज जो सेक्रीफाइस दिया था वो यहाँ पर मेरे ख्याल से David Bronstein का जस्टिफाइबल था। लेकिन चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया सी फाइव, बिशप की फायरिंग रेंज को बंद करना जरूरी है। mikhail tal आय कर रहे हैं टुवर्ड्स शॉर्ट साइड कैसल करने के लिए। बिशप सी फोर और फ्रेंड्स यहाँ अब जरूर खतरा है। कैसल ओके, नाइट पर भी अटैक है तो कैसल नहीं कर सकते अभी फिलहाल। बिशप सी फोर नाइट पर कर लिया है डिफेंस, लेकिन नाइट एक्स एफ सेवन अब करो कैसल वैसे ही नहीं होने वाला, उल्टा रुख पर अटैक आ गया है। तो mikhail tal ने यहाँ किया बी फाइव, बिशप पर अटैक बनाया और बिशप पर अटैक बनाने के बाद अब समस्या है White के साथ। मेरे ख्याल से बिशप बी थ्री अगर करते हैं तो अपने आप में प्रॉब्लम है क्योंकि सी पॉन पुश होगा। Bishop takes C four, B takes C four होने के बाद नाइट टेक्स एच एट कर लेते हैं और जरा मटेरियल काउंट करें, mikhail tal के पास काफ़ी कुछ मटेरियल होगा बिशप और नाइट की शक्ल में, और यहाँ ठीक ठाक मटेरियल White के पास भी होगा इन टर्म्स ऑफ पॉन्स। दो पॉन यहाँ White के पास एक्स्ट्रा होंगे। कैसल करने के बारे में सोचा जरूर जा सकता है, लेकिन उसके बाद White अपने इस नाइट को भगा कर ले जाएगा, ब्लैक का किंग हट भी नहीं सकता ज़्यादा ज़्यादा। कर चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया knight B six check. Friends क्या मूव है, मैं मानता हूँ कि ये David Bronstein का बहुत बेहतरीन मूव है। फॉक लगी है कहाँ? फॉक लगी है किंग और यहाँ इस बी फाइव पॉन पर। किंग गया ई सेवन स्क्वायर पर, नाइट टेक्स बी फाइव कर लेना चाहिए था, बिशप टेक्स बी फाइव शायद कर लेना चाहिए था। mikhail tal करते हैं तो नाइट पर इश्यूज है, लेकिन नाइट के साथ इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अब वो पिन नहीं रहा है। लेकिन चलते हैं गेम पर। यहाँ पहले खेला गया rook at H goes to F eight, अपने रुक को बाहर निकाला और यहाँ इस पॉन पर अटैक बनाया। ये अटैक भी डेंजरस है। वेल नाइट गया डी फोर स्क्वायर पर और फ्रेंड्स David Bronstein वाकई में गजब खेल रहे हैं। आप यहाँ देखिए बिशप ने यहाँ इस सी फाइव पॉन को पिन किया हुआ है और उसी की मदद से ये नाइट बाहर निकाल लिया है गेम में से, और एग्रेसिव स्क्वायर पर, क्योंकि अगले मूव में कुछ ना कुछ बिशप पर चेक भी आ रही है तो बिशप को हटाना होगा। बिशप यहाँ से गया जी टू स्क्वायर पर। वेल ठीक है, नाइट ई सिक्स और बना है यहाँ रुक पर अटैक, पॉन पर डिफेंस, मार्वलेस मूव है। रुक आया एफ फाइव स्क्वायर पर, कभी तो इस नाइट को हटाओगे तब हम इस पॉन को ले लेंगे, ये mikhail tal ने कहा। रुक जी वन, बिशप पर अटैक बना और फ्रेंड्स बिशप पर अटैक बनने के बाद, चूंकि बिशप हटाना ही होगा, जहां मर्जी ये बिशप हटे, इनफैक्ट सीधा सीधा मुझे ये थ्रेटनिंग मूव जरूर नजर आ रहा है जो नाइट तक भी अटैक लगाता हुआ दिख रहा है। लेकिन गेम पर ही देखते हैं क्या करना चाहिए था mikhail tal को यहाँ पर। mikhail tal के लिए, मतलब नॉट एग्जैक्टली mikhail tal के लिए, लेकिन यहाँ इस पॉइंट पर चेस इंजन रिकमेंडेशन है बिशप को एफ थ्री स्क्वायर पर ले जाने की। मैं बहुत एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा क्योंकि mikhail tal की गेम कुछ इस तरह से हमेशा से रही है कि चेस इंजन चाहे जो मर्जी बोलता रहे, लेकिन mikhail tal उस गेम को अपने फेवर में लेकर ही चले जाते हैं। यहाँ टाल ने अपने बिशप को ई फोर स्क्वायर पर प्लेस किया और यहाँ बिशप का ई फोर भी डेंजरस मूव है। हालांकि डेविड चाहते तो इसी बिशप को वापस टारगेट कर सकते थे। देखिए कैसे करते, रुक ई वन स्क्वायर पर आता, बिशप पर अटैक बनता। बिशप पर डिफेंस करने के लिए नाइट को हटा देते हैं। देन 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 क्या करें, नाइट टेक्स सी फाइव बिल्कुल किया जा सकता है और यहाँ एक और पॉन mikhail tal को गंवाना पड़ जाता है। लेकिन चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया नाइट सी सेवन, बिशप अभी पिन नहीं हुआ है, रुक आया डी एट स्क्वायर पर और फिर जैसा मैं फिर दोबारा कह रहा हूँ कि अभी भी समय था कि इस बिशप को पिन किया जा सकता था, लेकिन रुक टेक्स जी सेवन वो भी एक चेक के साथ। यहाँ से किंग कहाँ जाए, किंग अगर यहाँ डी सिक्स स्क्वायर पर जाता है तो उसके बाद आएगी नाइट से एक और check, knight B five check होगा। किंग को सी सिक्स स्क्वायर पर ही जाना होगा, देन उसके बाद होगा नाइट टेक्स सी सेवन चेक और पॉन्स यहाँ mikhail tal एक एक करके खोते रहेंगे। खैर david bronstein की अब इस गेम में ग्रिप बहुत अच्छी है, हालांकि ब्लैक पूरी तरह से ओपन पोजीशन में खेल रहा है। खैर यहाँ mikhail tal ने अपने किंग को रखा एफ सिक्स स्क्वायर पर और बना रुक पर अटैक। क्या करें, रुक टेक्स एच सेवन सीधा सीधा मिल रहा है वो हमारे जैसे लोगों के लिए, लेकिन ब्रॉन्स्टीन ने यहाँ पहले एक चेक दी, किंग गया जी सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ रुक ई सेवन और अब दिया उन्होंने बिशप पर अटैक काफी अलग एंगल से। नाइट एफ सिक्स, नाइट का बचना भी ज़रूरी था, बिशप पर डिफेंस भी हो चुका है, लेकिन यहाँ आप देखिए कि ये चेक ज़रूर दी जा सकती है, लेकिन उससे पहले नाइट गया ई सिक्स स्क्वायर पर और यहाँ पॉन पर डिफेंस फिलहाल वापस कर लिया गया है। और अगले मूव में क्या तैयारियां हो सकती है, ये चेक आपको नज़र आ रही होंगी, लेकिन ये सिर्फ चेक है, चेकमेट नहीं है। रुक यहाँ से गया सी एट स्क्वायर पर, जो पॉन हैंगिंग था थोड़ा बहुत उस पर लड़ाई लड़ने की कोशिश है। यहाँ david bronstein ने किया B three, okay bishop save कर लिया आपने, पीस, किसी पीस को अनडिफेंडेड ना छोड़ो और जो खतरा हो सकता था बैक रैंक चेकमेट जैसा भी है था तो नहीं, लेकिन फिर भी ब्रॉन्स्टीन ने अपने किंग के लिए एक घर बना लिया है। रुक एच फाइव और फ्रेंड्स ये है गड़बड़ वाला मूव। क्यों गड़बड़ वाला, आप यहाँ देखिए, यहाँ पर खेला गया नाइट जी फाइव और अगले मूव में क्या थ्रेट, यहाँ अगले मूव में बिशप से आ रही है चेक, और क्या इसे चेकमेट माना जाए? जैसे देखते हैं कि अगर यहाँ पर बिशप एफ फाइव जैसी ऑप्शन mikhail tal चुनते हैं तो उसके बाद बिशप एफ सेवन चेक होगा ही होगा और किंग एच सिक्स स्क्वायर पर जाएगा और उसके बाद ओके रुक लिपट जाएगा इसमें, नहीं वो ठीक नहीं है। तो यहाँ पहले खेला गया bishop D five, bishop exchange asking है। टाल भी हार नहीं मानने वाले, बेटे लगाओ कहाँ से टैक्टिक्स लगाओ, हम बैठे हैं आपके लिए। लेकिन एक दूसरा रास्ता छूट गया है यहाँ पर चेक देने के लिए।
यहाँ हुआ bishop D three check. King finally H six square पर पहुंच गया है। हालांकि इस एच सेवन पॉन का डिफेंस नाइट करने में लगा हुआ है, लेकिन इसी नाइट को एलिमिनेट करने के लिए बिशप डी टू स्क्वायर पर गया और आप ये डेंजरस चेक मेटिंग थ्रेट आप देख सकते हैं। पहले खेला गया सी फोर, आप लो इस नाइट को, मैं यहाँ इस बिशप को उड़ा दूंगा ताकि आप अगले मूव में वो खतरनाक चेकमेटिंग सीक्वेंस तैयार ही ना कर पाए। पर मेरे ख्याल से इतनी देर गेम में हो चुकी है कि बी टेक सी फोर किया जा सकता था, बिशप पर अटैक होता, बिशप टेक सी फोर किया जाता, लेकिन उसके बाद हो जाता knight F seven check, bishop takes F seven, then rook takes F seven और फिर दोबारा वही ऑलमोस्ट चेकमेटिंग थ्रेट है अभी भी। रुक सी फाइव जैसे कर भी लेते, then rook takes H six check के साथ। खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ Bronstein ने अलग अंदाज में चेकमेटिंग थ्रेट लगाए। बिशप यहाँ गया एफ फाइव स्क्वायर पर, देन हुआ सी थ्री, बिशप को पे नहीं कर दिया, लगाओ यहाँ से, लेकिन बिशप टेक्स सी एट रुक गया फ्री में ऑफ कॉस्ट, पर चेकमेट तो बची भी यहाँ पर। C takes B two with a check, ये हुआ एक और एक्सचेंज सेक्रीफाइस अब दिया है इस बार mikhail tal ने to save his game. King takes B two, then हुआ रुक टेक्स एच टू, और क्या बनेगा अभी कोई थ्रेट इमीडिएट तो नहीं नजर आ रहा। रुक टेक्स ए सेवन के ऑप्शन को पहले यहाँ पर David Bronstein ने चला, रुक गया एफ टू स्क्वायर पर, देन हुआ रुक ए फोर, पॉन पर हो चुका है डिफेंस। और अब क्या लैक कर रहे हैं mikhail tal, पॉन्स को, सिर्फ एक पॉन है उनके पास, इस एक पॉन से क्या कर लेंगे, चलिए देखते हैं क्या करेंगे। किंग गया जी सिक्स स्क्वायर पर, then rook D four H five, दोनों ने अपने पॉन्स को भगाना शुरू कर दिया है। A four H four A five, bishop आया जी टू स्क्वायर पर ताकि इस पॉन को आराम से कोई प्रमोटिंग स्क्वायर तक पहुंचाया सके, मजबूरी भी है बिशप को मूव करना। ए सिक्स, लेकिन अब White की कोई मजबूरी नहीं है। खैर ब्लैक के लिए मेरे ख्याल से कोई मूव है नहीं। नाइट डी फाइव में एक ऑप्शन सोच रहा था, बनाई कैलकुलेशन में लगाई हुई थी, लेकिन नाइट एच फाइव ठीक है, mikhail tal ने चली है ये ऑप्शन। बिशप गया बी सेवन स्क्वायर पर, asking for this bishop exchange, knight takes F four, pawn को लिया गया, no use at all now, क्योंकि फाइनल मूव यहाँ पर डेविड david Bronstein को लगाने का मौका मिला, वो था रुक टेक्स एफ फोर। और फ्रेंड्स यहाँ इस मूव के बाद फाइनली mikhail tal को रिज़ाइन करना पड़ गया। और कम से कम वो लोग मुझे दोष ना दे जो mikhail tal के बहुत बड़े फैन हैं कि आपने हारने वाली गेम बना दी है। ये वीडियो रिकमेंडेशन थी, गेम बहुत अच्छी थी, दोनों तरफ से एक्सचेंज सेक्रीफाइस आया, तो mikhail tal बड़ी गजब की फाइट कर रहे थे, गेम बहुत अच्छी खेली गई थी। क्योंकि चलिए इस गेम को थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं। रुक टेक्स एफ फोर जैसी ऑप्शन ऑप्ट की जाएगी, इधर फ्री नाइट को देने वाला है, लेकिन फ्री बिशप तो देना पड़ेगा ना। बिशप टेक्स जी टू, अब आप चाहे तो ले लो इस नाइट को, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ इस पॉन को कौन रोकने वाला है, इवन अगर यहाँ सीधा से नहीं रुकेगा किसी भी बिशप है तो सही से परेशान करने के लिए। वेल फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी गेम थी, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.